नमस्कार, Simplified Vedic Astrology Channel पर आप सभी दर्शकों का बेहद स्वागत है। मैं हूं तमुश्री एंड आज के इस Video में मैं आप लोगों को बताने वाली हूं कि 10th May 2023 से लेकर 1st July 2023 तक मार्स Cancer Sign पे ट्रांजिट करने वाले हैं, जहां पर मार्स डेबिलिटेटेड पोजीशन पे रहेंगे। तो इसके वजह से आप लोगों के लाइफ में क्या-क्या इवेंट आएंगे इसके बारे में मैं इस Video में प्रेडिक्शन दूंगी। प्रेडिक्शन का टाइम स्टैम्प इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड इस Video के कमेंट सेक्शन पर अवेलेबल है। तो चलिए अब हम लोग आज के टॉपिक पर बात करना शुरू करते हैं। तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Aries यानी Mesh है तो मार्स आप लोगों के लिए आपके फर्स्ट हाउस एंड आपके एट्थ हाउस के रूलर है। मार्स आपके फोर्थ हाउस पर ट्रांजिट करेंगे। तो क्योंकि मार्स डेबिलिटेटेड है एंड मार्स एक बहुत ही वायलेंट प्लैनेट है, उग्र प्लैनेट है, तो फोर्थ हाउस आपके माँ एंड आपके फैमिली के अंदर का जो सिचुएशन है आपके फैमिली को रिप्रेजेंट करता है। तो इसी वजह से मार्स जब, अ, Cancer Sign में आते हैं तो तब मार्स बहुत ही पॉजिटिव हो जाते हैं, मार्स डोमिनेटिंग हो जाते हैं। तो इस वक्त आप अपने फैमिली मेम्बर के ऊपर डोमिनेटिंग होने की कोशिश करेंगे एंड आपकी माँ भी आपके लाइफ को इस वक्त कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। और इसी, अ, के लिए आपके, आपके साथ आपके माँ का इस वक्त झगड़ा हो सकता है, फैमिली के अंदर आपके वजह से झगड़े इस वक्त क्रिएट हो सकते हैं। तो प्लीज़ इस वक्त किसी भी प्रकार का उल्टा सीधा हरकत अपने घर वालों के साथ ना कीजिए, उल्टा सीधा आर्ग्यूमेंट, अननेसेसरी आर्ग्यूमेंट को अवॉइड कीजिए, क्योंकि fourth house and Cancer Sign दोनों ही home, land, real estate and car को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आप लोग घर परचेस करना चाहते हो या फिर गाड़ी परचेस करना चाहते हो, इनफैक्ट अगर आप लोग सेल भी करना चाहते हो या फिर कोई नया घर आप लोग रेंट पे लेना चाहते हो, कोई नया गाड़ी आप लोग लीज पे लेना चाहते हो, रेंट पे लेना चाहते हो, या फिर आप लोग ब्रोकर्स हो, बिल्डर्स हो, ऐसे ही होम, लैंड, रियल एस्टेट या फिर गाड़ी के रिलेटेड कोई भी आप लोग काम करते हो, तो प्लीज़ बी वेरी केयरफुल, क्योंकि कोई भी लीगल डॉक्यूमेंट होगा, कोई भी परचेस है या फिर सेल है, उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ही केयरफुल होना पड़ेगा आपको। सभी डॉक्यूमेंट आप लोग ठीक से चेक कर लीजिए। आम, आप लोग अगर आप लोगों को सही डील अभी नहीं मिल रहा है तो थोड़ा वेट कर लीजिए। तो इस तरह से क्या होगा कि आप लोगों को कोई मेजर लॉस नहीं होगा। आप लोग सभी चीज़ें थोड़ा अच्छी तरीके से इंफॉर्मेशन लीजिए, उसके बाद आप लोग कीजिए, तो आप लोगों के लिए बेहतर है। देखिए मेजरली यही सभी सिचुएशंस है। एंड क्योंकि मार्स का तीन स्पेशल एस्पेक्ट होता है कि मार्स का फोर्थ एस्पेक्ट होता है, सेवेंथ एस्पेक्ट होता है एंड एट्थ एस्पेक्ट होता है, ठीक है। तो मार्स आपके फोर्थ हाउस पे है, फोर्थ हाउस से आपके seventh house, tenth house and आपके इलेवेंथ हाउस पे दृष्टि डाल रहे हैं एंड इन घरों को प्रभावित कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर अच्छा, फैमिली के अंदर एक और सिचुएशन हो सकता है कि यहाँ पर फैमिली के अंदर सिचुएशन मैनिपुलेट किया जा सकता है। मैनिपुलेट आइदर आप करेंगे और न तो आपके घर वाले समहाउ आपके माँ को या फिर आपके घर वालों, घर वालों को कोई और इस वक्त आपके अगेंस्ट मैनिपुलेट कर सकता है और ना तो आप लोग मैनिपुलेट करेंगे। तो यहाँ पर ये कौन कर रहा है ये डिपेंड करेगा आपके हॉरोस्कोप के ऊपर, बट उस मैनिपुलेशन के वजह से भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। ये सिचुएशन उन लोगों के लिए अच्छा है जो लोग बिजनेस करते हो या फिर पॉलिटिशि-, पॉलिटिशियंस हो, क्योंकि पॉलिटिशियंस को कभी-कभी अपने हित में चीज़ों को रखने के लिए मैनिपुलेट करना पड़ता है सिचुएशन को। And same goes for businessman. अगर आप लोग मतलब इस ज़माने में ऑनेस्टली कोई भी बहुत ही कम बिजनेसमैन बिजनेस वुमेन रह गए हैं जो कि बहुत ही ऑनेस्टली बिजनेस करते हैं। बिजनेस में आपको इधर उधर आपको वे आउट निकालना पड़ता है अपने फ़ायदे के लिए, तो ऐसे सिचुएशन के लिए ये मार्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। बट अगर आपको इस मार्स से लाइक कोई अदर अच्छा चीज़ अगर आपको चाहिए तो सिर्फ बिजनेस में ये मार्स आपको हेल्प करेगा। अगर आप लोग स्ट्रैटेजी के रिलेटेड कोई काम करते हो, जैसे आप लोग मान लो कि एमबीए आप लोगों ने कर रखा है, आप लोग कोई कंसल्टेंट हो या फिर बिजनेस कोच हो, तो इस समय ये फिर ठीक है कि आप लोग अपने क्लाइंट के लिए कुछ ऐसा आप लोग जुगाड़ निकाल के देंगे जो आपके क्लाइंट को बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। बट अपार्ट फ्रॉम दैट ये आपके करियर में भी आपको बहुत ज़्यादा एग्रेसिव सिचुएशन क्रिएट करवाएगा, क्योंकि मार्स का सेवेंथ एस्पेक्ट जो होता है वो भी बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग एस्पेक्ट होता है। ओके, मार्स का फोर्थ एस्पेक्ट कॉन्करिंग एस्पेक्ट होता है, तो क्योंकि आपके सेवेंथ हाउस पे मार्स का फोर्थ एस्पेक्ट पड़ रहा है तो डेफिनेटली आप अपने बिजनेस पार्टनरशिप में आपके बिजनेस पार्टनर को या फिर अपने रिलेशनशिप में अपने पार्टनर को बहुत ज़्यादा डोमिनेट करेंगे। एंड अपने करियर सिचुएशन में भी आप अपने बॉस, अपने अथॉरिटीज़ को ओवरकम करने की कोशिश करेंगे, तो इस वजह से भी कुछ आर्ग्यूमेंट एंड कोई कॉम्पिटिटिव सिचुएशन आपके वर्क स्पेस में भी क्रिएट हो सकता है। आप क्योंकि मार्स का एट्थ एस्पेक्ट बहुत ही ट्रांसफॉर्मेशनल एस्पेक्ट होता है, तो मार्स का एट्थ एस्पेक्ट आपके eleventh house of professional network circle and elder brother sister पे ऊपर के ऊपर जा रहा है, एंड इलेवेंथ हाउस आपके गेन्स को भी रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर कोई जॉब चेंज का भी सिचुएशन बन सकता है और ना तो आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल में कोई चेंजेस आने की इस वक्त संभावनाएं हैं। एंड uh, जहाँ तक आपके गेन्स एंड अचीवमेंट की बात है, वो आपके हॉरोस्कोप के ऊपर इस वक्त डिपेंड करेगा कि आपको कोई प्रमोशन मिल रहा है या फिर आपके वर्क सिचुएशन में आप जीत रहे हो कि हार रहे हो आपके कॉम्पिटिटिव नेचर कॉम्पिटिटिव नेचर के वजह से, तो ये आपके हॉरोस्कोप के ऊपर डिपेंड करेगा। वो मैं इस जनरलाइज्ड Video में ठीक से नहीं बता पाऊँगी, ठीक है। तो ये आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल एंड आपके आ, अगर कोई बड़ा भाई या फिर बहन है तो उनके साथ भी झगड़े होने के चांसेस है, तो बी केयरफुल फॉर दैट, ठीक है। अननेसेसरी आर्ग्यूमेंट को अवॉइड कीजिए। तो अगर आप लोगों को ये Video अच्छा लगा है एंड इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लगना यानी असेंडेंट Taurus यानी Vrishabha है तो मार्स आप लोगों के लिए आपके ट्वेल्थ हाउस एंड आपके सेवेंथ हाउस के रूलर है। मार्स आपके थर्ड हाउस पे Cancer Sign पे इस वक्त ट्रांजिट करेंगे। तो देखिए, क्योंकि आपका third house and twelfth house इस वक्त एक्टिवेटेड है, तो अगर आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड अगर शॉर्ट डिस्टेंस या फिर लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस में ट्रैवलिंग के तरफ इंडिकेशन दे रहा है तो मोस्ट डेफिनेटली आप लोग अपने बिजनेस के वजह से और न तो अपने पार्टनर के वजह से आप लोग किसी लॉन्ग डिस्टेंस या फिर शॉर्ट डिस्टेंस प्लेस पे आप लोग ट्रैवलिंग कर सकते हो। अगर आपका कोई छोटा भाई या फिर बहन है या फिर आपका नेबर, आपका कज़िन ब्रदर सिस्टर, ये लोग भी किसी शॉर्ट डिस्टेंस प्लेस पे इस वक्त ट्रैवलिंग कर सकते हैं। And depending upon their horoscope, travelling के दौरान उन वो उन लोगों को कुछ प्रॉब्लम भी हो सकता है, क्योंकि देखिए मार्स इस वक्त डेबिलिटेटेड कंडीशन पे है, तो आइदर आप लोग अगर ट्रैवल कर रहे हो तो आपको कोई प्रॉब्लम हो सकता है ट्रैवल के दौरान, पैसेंजर्स के साथ या फिर रास्ते में कोई और इंसान है उनके साथ अननेसेसरी झगड़ा हो सकता है, आर्ग्यूमेंट हो सकता है। आपके पार्टनर के साथ अगर आप लोग ट्रैवल कर रहे हो तो आपके पार्टनर के साथ भी इस वक्त आर्ग्यूमेंट होने के चांसेस है, क्योंकि मार्स नेचुरली एक बहुत ही मेलिफिक प्लैनेट है। मार्स आपके थर्ड हाउस ऑफ कम्युनिकेशन पे इस वक्त डेबिलिटेटेड कंडीशन पे है। नॉट ओनली मार्स आप डेबिलिटेटेड है, but at the same time Mars आपके seventh house of marriage, partnership, relationship को भी इस वक्त रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर ये ट्रैवलिंग आप लोग अपने किसी बिजनेस ट्रिप के वजह से कर रहे हो तो यहाँ पर आपको केयरफुल होना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि वो डिपेंड करेगा कि बिजनेस ट्रिप आपका सफल होगा कि सफल नहीं होगा, वो डिपेंड करेगा आपके हॉरोस्कोप के ऊपर। बट यहाँ पे कुछ दिक्कतें आने के चांसेस है। हो सकता है कि पहला मतलब अगर आपका क्लाइंट मान भी गया तो उससे पहले वो थोड़ा डिनाई करेंगे चीज़ों को, थोड़ा लॉजिकली समझने की कोशिश करेंगे, तो वहाँ पर कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकता है। तो इन चीज़ों की तरफ आपको थोड़ा केयरफुल होना पड़ेगा। इस वक्त अगर आप लोग कुछ टेक्निकल नॉलेज आप लोग सीखना चाहते हो, कोई स्किल आप लोग सीखना चाहते हो, या फिर अगर आप लोग स्पोर्ट्समैन हो, स्पोर्ट्स रिलेटेड कोई बिजनेस करते हो, तो ये टाइम आप लोगों के लिए अच्छा है। क्योंकि देखिए स्पोर्ट्स में क्या होता है, यस अगर आप लोग बॉडी बिल्डर्स हो तब भी अच्छा है, स्पेसिफिकली जब मार्स पुनर्वसु नक्षत्र में रहेंगे तब तक तो और भी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आप लोग रिपीटेडली क्या करेंगे उस चीज़ को मास्टर करने के लिए या फिर कुछ एक पर्टिकुलर चीज़ जो आप सीख रहे हो या फिर करने की कोशिश कर रहे हो, उन चीज़ों को ठीक करने के लिए, मास्टर करने के लिए आप लोग रिपीटेडली उस काम को करते रहेंगे। क्योंकि मार्स जब डेबिलिटेटेड होता है तब मार्स अपने पोजीशन को लेकर बहुत ही ज़्यादा कंसर्न हो जाता है कि वो अपना पोजीशन अगर होल्ड नहीं करेगा टाइटली तो कोई और आके उसका पोजीशन होल्ड कर लेगा, जिसके वजह से मार्स हद से ज़्यादा काम करता है, वो हद से ज़्यादा एक पर्टिकुलर चीज़ को पकड़ के रखने की कोशिश करता है। तो इसीलिए आप लोगों के लिए ये टाइम अच्छा है, जो आप लोग कंपटीशन के लिए अगर प्रिपरेशन ले रहे हो बहुत अच्छा टाइम है। बट अगर आप लोग सोशल मीडिया के साथ कनेक्टेड हो या फिर ऐसा कोई काम करते हो जिसके लिए आप लोगों को बहुत बातें करना पड़ता है, कम्युनिकेट करना पड़ता है, तो ऐसे टाइम पे या फिर अगर आप लोग मैनेजर्स हो तो आप लोगों के साथ इस वक्त प्रॉब्लम होंगे, कम्युनिकेशन रिलेटेड प्रॉब्लम होंगे, आप लोग एग्रेसिवली बात करेंगे और आपके बातें कभी-कभी सामने वाला इंसान गलत परसीव कर सकता है। तो यहाँ पर इन चीज़ों की तरफ आपको केयरफुल होना पड़ेगा एंड आप लोग जो भी कहना चाहते हो बहुत ही क्लियर तरीके से आपको बोलना पड़ेगा। आप लोग बिल्कुल भी एक्सपेक्ट मत कीजिए कि कोई नेचुरली आपको समझ जाएगा। ओके, शॉर्टकट तरीके से यहाँ पे काम नहीं होगा। अब देखिए मार्स का तीन स्पेशल एस्पेक्ट भी होता है। तो मार्स आपके क्योंकि थर्ड हाउस पे है, तो थर्ड हाउस से लेकर थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, यानी सिक्स्थ हाउस पे, नाइन्थ हाउस पे एंड टेंथ हाउस पे मार्स का दृष्टि होंगे। तो क्योंकि सिक्स्थ हाउस आपके एनिमीज़ को रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पर आप लोग अपने एनिमी को कॉन्कर करने के लिए, उनको डिफीट करने के लिए बहुत इस वक्त आप लोग एफर्ट डालेंगे, जिसके वजह से आपको विक्ट्री मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। बट यहाँ पर आपको कुछ कुछ हेल्थ इश्यूज़ हो सकते हैं, खास करके डाइजेस्टिव ट्रैक में आपको कुछ इश्यूज़ हो सकता है। तो अपने खाने पीने पे और अपने शरीर के ऊपर थोड़ा ध्यान दीजिए, योगा कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए। ऑफ कोर्स अगर आपके डॉक्टर आपको अलाउ करते हैं तभी कीजिए। एंड uh, क्योंकि मार्स का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके नाइन्थ हाउस पर है, तो डेफिनेटली आपके फादर या फिर मेंटोर, गुरु, इन इन सभी के साथ भी इस वक्त आपको कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। तो अननेसेसरी कॉन्फ्लिक्ट को अवॉइड कीजिए। एंड ऑफ कोर्स ट्रैवलिंग तो हो ही सकता है, मैंने बोला short distance, long distance travelling हो सकता है। पिलग्रिमेज में भी आप लोग जा सकते हो क्योंकि मार्स आपके ट्वेल्थ हाउस ऑफ स्पिरिचुअलिटी को रूल करते हैं, ठीक है। एंड अगर आप लोग एडुकेशन के लिए भी किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर ट्रैवलिंग करना चाहते हो आप लोग कर सकते हो। बट जैसे मैंने कहा, ट्रैवलिंग के दौरान या फिर ट्रैवलिंग के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम, कोई कट हो सकते हैं, ठीक है। एंड इस वक्त आपके टेंथ हाउस पर क्योंकि मार्स का एट्थ एस्पेक्ट है, तो अगर आप लोग जॉब चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर प्रोबेबली आपको जॉब चेंज करने का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। बट यहाँ पे जॉब चेंज करने से पहले आप लोग लॉजिकली देख लीजिए कि आप लोग जो जॉब चेंज कर रहे हो उसके पीछे का जो लॉजिक है, उसके पीछे का जो रीज़न है, क्या वो रीज़न ये जॉब चेंज आपको दे पा रहा है कि नहीं। अगर दे रहा है तो ही जॉब चेंज कीजिए, अगर नहीं हो रहा है तो जॉब चेंज मत कीजिए, क्योंकि हो सकता है कि वो नया जॉब चेंज, क्योंकि आप लोग इम्पल्सिवली चेंज करने की कोशिश करेंगे जॉब को, तो हो सकता है कि अगर आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया, प्रॉपरली चेकआउट नहीं किया अपने नए जॉब रोल के बारे में या फिर कंपनी के बारे में, फिर वो चीज़ें आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं। तो before changing any job please आप लोग ध्यान से देख लो कि वो जॉब आपके लिए अच्छा है भी या नहीं। बट वर्क स्पेस में कोई ना कोई चेंजेस इस वक्त रैंडमली आ सकता है। अगर आप लोग जॉब चेंज नहीं भी कर रहे हो तो हो सकता है कि आपके करंट एग्जिस्टिंग कंपनी के अंदर कुछ कुछ नए रूल्स आ रहे हैं, कुछ कुछ नए रेगुलेशंस आ रहे हैं, आपका टीम चेक चेंज हो रहा है, आपका मैनेजर चेंज हो रहा है, एंड वो सब चीज़ें सडनली होंगे, आपको पहले से शायद पता नहीं होगा।
तो ये सब चीज़ें हो सकता है। अब वो चेंजेस आपके लिए अच्छा होगा कि बुरा होगा वो आपके हॉरोस्कोप के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। बट यहाँ पे आपके वर्क स्पेस में भी इसी चेंजेस के वजह से, इसी ट्रांसफॉर्मेशंस के वजह से क्या हो सकता है कि कुछ कैओस क्रिएट हो सकता है। तो यहाँ पर अननेसेसरी आर्ग्यूमेंट को अवॉइड कीजिए। कुछ भी उल्टे सीधा कमेंट करने से पहले आप लोग थोड़ा देख लीजिए कि वो आपके लिए सही होगा भी या नहीं, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को ये Video अच्छा लगा है एंड Video में से बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिले होंगे। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video.
तो
अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Gemini यानी मिथुन है तो मार्स आपके लिए आपके इलेवेंथ हाउस एंड आपके सिक्स्थ हाउस के रूलर है। मार्स आपके सेकेंड हाउस पर ट्रांजिट कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको अपने फैमिली के अंदर झगड़े होंगे इस वक्त, आर्ग्यूमेंट होंगे, तो यहाँ पे आपको अननेसेसरी झगड़े को अवॉइड करना है अपने फैमिली के अंदर, ओके। एंड यहाँ पे आपका कम्युनिकेशन स्टाइल कैसा है इस चीज़ों के ऊपर भी आपको ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है कि इस वक्त आप लोग ओवरली पॉजिटिव हो जाएंगे अपने फैमिली मेम्बर्स के ऊपर, आप लोग ओवरली उनको प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेंगे एंड इसी के वजह से उन आपका फैमिली मेम्बर आपके अगेंस्ट आपको मतलब उनको पसंद नहीं आएगा कि इतना क्यों कर रहे हो। तो ऐसा सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट हो सकता है। और नहीं तो यहाँ पर जेन्युइनली पैसे के वजह से कुछ वर्बल आर्ग्यूमेंट यहाँ पे बन सकता है, इनहेरिटेंस के वजह से कुछ वर्बल आर्ग्यूमेंट यहाँ पे बन सकता है। और यहाँ पे आपका स्पीच भी थोड़ा बहुत आइदर कर्सिंग होगा और ना तो मैनिपुलेटिव होगा। वो आपके हॉरोस्कोप के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके हॉरोस्कोप में सेकेंड हाउस एंड मून का कंडीशन कैसा है एंड अदर प्लानिटरी पोजीशन कैसा है, ठीक है। And at the same time क्योंकि देखिए सिक्स्थ हाउस के भी रूलर है मार्स एंड वो आपके सेकेंड हाउस पे आ रहे हैं। सिक्स्थ हाउस जो है वो हेल्थ, इलनेसेस, डिजीजेस, आर्ग्यूमेंट को रिप्रेजेंट करता है। तो डेफिनेटली यहाँ पर आर्ग्यूमेंट के साथ साथ आपके फैमिली मेम्बर के अंदर किसी को हेल्थ इशू हो सकता है, तो प्लीज़ अपने पूरे फैमिली का जो हेल्थ है उसको आप लोग थोड़ा ध्यान रखिए। एंड अगर किसी को भी थोड़ा सा कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है तो इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाइए। एट द सेम टाइम यहाँ पर क्या हो सकता है कि देखिए क्योंकि सेकेंड हाउस पैसे को रिप्रेजेंट करता है एंड इलेवेंथ हाउस भी गेन्स को रिप्रेजेंट करता है। मार्स का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके एट्थ हाउस पर है, तो तो अगर आपके हॉरोस्कोप में अगर गेन ऑफ इनहेरिटेंस अगर इस वक्त शो हो रहे हैं, अगर आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड अगर इंडिकेशन दे रहा है कि इस वक्त आपको आपके फैमिली के तरफ से या फिर आपके इन लॉज के तरफ से कुछ गेन्स, कुछ इनहेरिटेंस आपको मिल सकता है, तो डेफिनेटली ये एक टाइम है जहाँ पे आपको इनहेरिटेंस ज़रूर मिल सकता है। एंड यहाँ पर क्या होगा कि क्योंकि मार्स का एस्पेक्ट भी होता है डिफरेंट, ठीक है, तो मार्स क्योंकि आपके सेकेंड हाउस पे है तो second, third, fourth, fifth, Mars आपके फिफ्थ हाउस, आपके एट्थ हाउस एंड आपके नाइन्थ हाउस के ऊपर दृष्टि डालेंगे और इन घरों को भी प्रभावित करेंगे। तो अगर आप लोग लाइक एडुकेशनल फील्ड पे हो, कंसल्टिंग का कोई काम करते हो, क्रिएटिव कोई काम करते हो, तो यहाँ पे आपको बहुत अच्छा, या फिर अगर आप लोग कोई स्पेकुलेशन बिजनेस करते हो तो यहाँ पे आपको गेन्स मिल सकता है।
आपके पढ़ाई में भी आपको गेन्स एंड अचीवमेंट इस वक्त मिल सकता है। यहाँ पर जैसे मैंने कहा कि कोई इनहेरिटेंस मिल सकता है, बट अगर आपको आपका पैसा कहीं पे इन्वेस्ट करना है तो बी केयरफुल, बिना सोचे समझे, बिना सब कुछ समझे आप लोग प्लीज़ कहीं पर भी स्पेसिफिकली कोई म्यूचुअल फंड या फिर पॉलिसी या फिर कोई लाइफ इंश्योरेंस ऐसे चीज़ों पे इन्वेस्ट ना कीजिए बिना सोचे समझे, ओके। तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है। एंड क्योंकि मार्स का एट्थ एस्पेक्ट आपके नाइन्थ हाउस पर है तो डेफिनेटली आपके father, guru, mentor, religious belief system and overall जो बिलीफ सिस्टम है इसमें कुछ चेंजेस आ सकते हैं, सडनली कोई बदलाव आ सकते हैं। Relationship with your father and mentor के साथ कुछ इस वक्त चेंजेस आ सकते हैं। अब वो चेंजेस पॉजिटिव भी हो सकता है, वो नेगेटिव भी हो सकता है। बट यहाँ पे आपको अपने फादर, मेंटोर या फिर प्रोफेसर अगर कोई है तो उन लोगों के साथ आ, आ, कोई भी आर्ग्यूमेंट अगर वो अननेसेसरी है तो उसको अवॉइड करना ही इस वक्त बेहतर होगा, ओके। तो अगर आप लोगों को ये Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Cancer यानी Karkat है तो मार्स आप लोगों के लिए योगाकार का प्लैनेट है, यानी मार्स आपके लिए आपके फिफ्थ हाउस एंड आपके टेंथ हाउस के रूलर है। मार्स आपके लग्ना पे है। ऑल्दो मार्स डेबिलिटेटेड कंडीशन पे है तो यहाँ पे आपको थोड़ा अपने हेल्थ की तरफ ध्यान देना पड़ेगा। बट अगर आप लोग बिजनेस करते हो या फिर कोई आप लोग ऐसा काम करते हो जहाँ पे आप लोग लाइक आप लोग लॉयर्स हो या फिर कंसल्टेंट हो, ओके, कोई स्ट्रैटेजिस्ट हो आप लोग, तो आप लोगों के लिए ये टाइम बहुत अच्छा है। अगर आप लोग पॉलिटिशियंस हो, आप लोगों के लिए ये टाइम अच्छा है, ओके। यहाँ पर अगर आप लोग एडुकेशन एडुकेशन के रिलेटेड कोई बिजनेस करते हो या फिर क्रिएटिव कोई बिजनेस करते हो, स्पेकुलेशन करते हो, या या फिर अगर मान लो कि आप लोग कोई भी एडुकेशन फील्ड के साथ कनेक्टेड हो, टीचिंग के साथ कनेक्टेड हो, ये टाइम आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है, ओके। यहाँ पे आपको एडुकेशनल गेन्स एंड अचीवमेंट मिल सकता है। बिजनेस में भी इस वक्त आपको लाइक आप अपने ओपोनेंट पर्सन को यहाँ पर अपने मैनिपुलेटिव बातों से आप लोग इस वक्त मैनिपुलेट कर पाओगे। यहाँ पे आप अगर आपका कोई पार्टनर है तो आप अपने पार्टनर को इस वक्त मैनिपुलेट कर पाएंगे। पर अगर आप लोग मान लो कि अपार्ट फ्रॉम बिजनेस, क्योंकि बिजनेस में लोग मैनिपुलेट अक्सर करते हैं, इसमें मैं कुछ भी नहीं कह सकती हूँ क्योंकि ये आप लोगों का बिजनेस है, आप लोगों का एथिक्स जो आपको करने के लिए बोलेगा आप कर लो, मैं कोई नहीं हूँ उसको बताने वाली। बट इन पर्सनल लाइफ अगर आप लोग अपने अपने पार्टनर को जो जिसको आप प्यार करते हो उसको अगर किसी रॉन्गफुली किसी और वजह से अगर आप लोग मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हो तो एटलीस्ट अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ या फिर अपने लव्ड वन के साथ कोई मैनिपुलेशन मत कीजिए, क्योंकि आप लोग जब भी कोई काम करते हो, चाहे वो ट्रांजिट की इन्फ्लुएंस में आके करते हो या फिर नेचुरली आप लोग करते हो, वो आपके कर्म के खाते में जाके रजिस्टर्ड हो जाता है। अगर आप लोग Vedic Astrology में विश्वास रखते हो तो आपको इन चीज़ों के तरफ भी आपको समझना पड़ेगा। अगर आप लोग नहीं मानते हो, ऐसे टाइम पास के लिए देखते हो, फिर आपके लिए ये है ही नहीं Vedic Astrology, ठीक है। तो एज़ पर Vedic Astrology हम लोगों का सभी कारमा होता है, हम लोग जो भी एक्शन करते हैं उसके ऊपर कुछ कारमा जनरेट होता है। अच्छे कर्मों के लिए हम लोगों को अच्छा फल मिलता है, बुरे कर्मों के लिए बुरा फल मिलता है। तो अगर आप लोगों ने पूरी तरीके से अपने फ़ायदे के लिए अपने ही फैमिली मेम्बर या फिर अपने ही लव्ड वन को मैनिपुलेट किया है for your own good, for your own benefit, then यहाँ पे आपको मेजर कुछ कारमा जो जनरेट होंगे उसका आपको रिजल्ट बाद में मिलेगा, शायद अभी नहीं मिलेगा। तो इसीलिए मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी कि आप लोग एटलीस्ट जानबूझकर कोई गलत काम मत कीजिए। बट यहाँ पे आप अपने पार्टनर के ऊपर, चाहे वो बिजनेस पार्टनर हो, चाहे वो आपका लव्ड वन हो, उन लोगों के ऊपर आप लोग बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग होंगे इस वक्त। अपने फैमिली मेम्बर्स के ऊपर, अपने घर के अंदर आप लोग बहुत ही ज़्यादा डोमिनेटिंग होंगे। हो सकता है कि आपके माँ के साथ, आपके फैमिली मेम्बर के साथ इस वक्त झमेला भी हो सकता है, आर्ग्यूमेंट हो सकता है। अगर आप लोग इस वक्त होम परचेस कर रहे हो, गाड़ी परचेस कर रहे हो, या फिर आप लोगों का कोई होटल बिजनेस है, होटल के रिलेटेड कोई बिजनेस है, रेस्टोरेंट बिजनेस है, यहाँ पे आपको बहुत ही केयरफुल होना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर कुछ गड़बड़ होने के वजह से आपके आपके गुड will पे यहाँ पे कुछ दाग भी लग सकता है। ओके, एंड क्योंकि मार्स का जो एट्थ एस्पेक्ट है वो आपके लाइक एट्थ हाउस पे पड़ रहा है, तो अगर आप लोग इंश्योरेंस पे या फिर कहीं पर भी आप लोग पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो तो बी केयरफुल कि आप लोग कहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हो, क्योंकि वो depending upon your own horoscope आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड अच्छा पोजीशन में है, बुरा रिजल्ट दिखा रहे हैं कि अच्छा रिजल्ट दिखा रहे हैं, इसके ऊपर डिपेंड करके आइदर आपको लॉस हो सकता है ना तो गेन हो सकता है। और ना तो यहाँ पर देखिए कुछ ट्रांसफॉर्मेशंस भी इस वक्त आ सकते हैं, कुछ ट्रांसफॉर्मेटिव सिचुएशन भी इस वक्त क्रिएट हो सकते हैं। ओके, खास करके अगर आप लोग मैरिड हो तो तब और भी ज़्यादा होगा, क्योंकि आप अपने नेचुरली अपने पार्टनरशिप में थोड़ा बहुत मैनिपुलेटिव होंगे, डोमिनेटिंग होंगे। तो अगर आपका पार्टनर भी इस वक्त आ, मतलब मुझे तो नहीं पता कि उनका क्या राशि है, क्या लगना है, तो उसके ऊपर डिपेंड करके अगर रिजल्ट अगर उल्टा आया आपके ऊपर कि वो भी आपको डोमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इस वजह से आपके पार्टनरशिप में भी इस वक्त आर्ग्यूमेंट हो सकते हैं। एंड एट्थ हाउस आपको पता है कि वो इन लॉज को भी रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो यहाँ पर ओवरऑल ये जो ट्रांजिट है वो आपके करियर के लिए तो अच्छा है, बट पर्सनल लाइफ के लिए उतना अच्छा नहीं है। तो आपको अपने पर्सनल लाइफ में केयरफुल होना पड़ेगा, थोड़ा आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। ओके, तो अगर आप लोगों को ये Video अच्छा लगा है तो Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट LEO यानी Singh है तो मार्स आप लोगों के लिए आपका योगाकार का प्लैनेट है, यानी मार्स आप लोगों के लिए आपके फोर्थ हाउस एंड आपके नाइन्थ हाउस के रूलर है। मार्स आपके ट्वेल्थ हाउस पर इस वक्त ट्रांजिट करेंगे। तो डेफिनेटली अगर आप लोग अपना घर चेंज करना चाहते हो, किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे आप लोग ट्रैवल करके सेटल होना चाहते हो, या फिर आपके फैमिली में से कोई इंसान लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे जाना चाहता है, स्पेसिफिकली अगर वो आपका माँ है जो पिलग्रिमेज पे जाना चाहता है या फिर कोई लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे जाना चाहते हैं, तो डेफिनेटली इस वक्त आप लोग या फिर आपके फैमिली मेम्बर्स जा सकते हो। उसका पूरा योगा यहाँ पे बन रहा है। अगर आप लोग हायर लर्निंग के लिए किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे जाना चाहते हो वो भी आप लोग जा सकते हो। पर अब्रॉड जाने के लिए अगर बात अब्रॉड की है, क्योंकि यहाँ पे मार्स का ट्रांजिट आपके ट्वेल्थ हाउस पे हो रहा है, तो काफ़ी लोगों को ऐसा लग सकता है कि आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस यानी अब्रॉड भी हो सकता है। तो अब्रॉड ट्रैवलिंग के लिए आपके हॉरोस्कोप में भी उसका कॉम्बिनेशन होने की ज़रूरत है। आपका करंट महादशा लॉर्ड एंड अंतर्दशा लॉर्ड के तरफ से भी ये इंडिकेशन होना ज़रूरी है कि आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे यानी अब्रॉड पे जा सकते हो। और अगर ऐसा कोई भी इंडिकेशन नहीं है आपके हॉरोस्कोप में, देन ये ट्रांजिट क्या कर सकता है कि आपको अपने ही लाइक स्टेट के अंदर या फिर अपने ही कंट्री के अंदर किसी डिफरेंट स्टेट या फिर किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे आपको ट्रैवलिंग करवा सकता है। ओके, यहाँ पर देखिए, अगर क्योंकि देखिए फोर्थ हाउस लॉर्ड इस वक्त आपके ट्वेल्थ हाउस पर है, तो अगर आप लोग कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट के रिलेटेड कोई काम करते हो, यानी मान लो कि आप अपने लोकेशन से किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर कोई चीज़ों चीज़ों को आप लोग इंपोर्ट करवाते हो या फिर एक्सपोर्ट करवाते हो, ट्रैवलिंग रिलेटेड आपका कोई बिजनेस है, तो भी ये टाइम आप लोगों के लिए अच्छा है। बट यहाँ पे आपको सोने में प्रॉब्लम होगा क्योंकि मार्स एक बहुत ही वायलेंट प्लैनेट है, ठीक है। मार्स के अंदर एक बहुत ही ताप है, मार्स एक हीटेड प्लैनेट है। तो मार्स जब आपके ट्वेल्थ हाउस पे जाता है तो ट्वेल्थ हाउस क्योंकि आपका सबकॉन्शियस माइंड है, आपके स्लीप को रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पर क्या हो सकता है कि मार्स आपको अननेसेसरी बहुत ज़्यादा एनजाइटी दे सकता है, अननेसेसरी चिंताएं दे सकता है, डाउट्स दे सकता है। तो इसके वजह से आपके स्लीपिंग इशू हो सकते हैं, या फिर नेचुरली देखेंगे कि आपको नींद नहीं आएगा, आप लोग देर रात तक फ़ोन ऐसे स्क्रॉल कर रहे हो, कुछ ना कुछ देख रहे हो, और सडनली आपको याद आया कि अभी तो रात के तीन चार बज रहे हैं, लाइक अभी ऑलमोस्ट सुबह ही हो जाएगा कुछ देर बाद। तो ये सब चीज़ें आपके अंदर नए नए चीज़ें आ सकते हैं। अब देखिए मार्स का क्या होता है कि मार्स का तीन अलग अलग एस्पेक्ट होता है, यानी मार्स जिस किसी भी राशि में ट्रांजिट करते हैं उस राशि से लेकर फोर्थ हाउस, seventh house and eighth house पे अपना दृष्टि डालते हैं और उन घरों को प्रभावित करते हैं। तो मार्स क्योंकि आपके ट्वेल्थ हाउस पर है तो ट्वेल्थ, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, यानी मार्स आपके तीन नंबर घर पे, यानी मार्स आपके थर्ड हाउस पे, आपके सिक्स्थ हाउस पे एंड आपके सेवेंथ हाउस पे दृष्टि डाल रहे हैं। तो डेफिनेटली आपको अपने कम्युनिकेशन के ऊपर थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त आप लोग ना बहुत ही लाइक अपने कम्युनिकेशन से दुनिया को कॉन्कर करने की, दुनिया को जीतने की कोशिश करेंगे, बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा कि अगर आप लोग सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हो या फिर आप लोगों को बहुत ज़्यादा बात करना पड़ता है अपने काम के लिए, तो आपको बहुत केयरफुल होना पड़ेगा। मीडिया इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो, ठीक है, फिल्म इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो, आप लोग इंटरव्यूज़ बहुत ज़्यादा देते हो या फिर पॉलिटिक्स के साथ कनेक्टेड हो, क्योंकि उनको भी बहुत ज़्यादा बात करना होता है। तो बी वेरी केयरफुल। यहाँ पे आपका कम्युनिकेशन स्टाइल बहुत एग्रेसिव होगा और उसके वजह से कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस आइसोलेशन को रिप्रेजेंट करता है, ट्वेल्थ हाउस जेल को भी रिप्रेजेंट करता है। तो आपके कम्युनिकेशन की वजह से आपको जेल हो सकता है, आपको आइसोलेशन में जाना पड़ सकता है, तो ये सब चीज़ें हो सकते हैं, वो डिपेंड करेगा आपके हॉरोस्कोप के ऊपर। या या फिर देखिए आप इस वक्त अपने शत्रुओं को डोमिनेट करेंगे, क्योंकि सिक्स्थ हाउस आपके एनिमीज़ को रिप्रेजेंट करता है। मार्स इस वक्त आपके ट्वेल्थ हाउस से अपना सेवेंथ एस्पेक्ट से आपके आपके सिक्स्थ हाउस पर दृष्टि डाल रहे हैं। तो इस वक्त आप अपने शत्रु के ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव डालेंगे, आप अपने शत्रु को इस वक्त डिफीट करने की कोशिश करेंगे और सफल हो भी सकते हैं, वो डिपेंड करेगा आपके हॉरोस्कोप के ऊपर। एंड आपका जो एनिमी है उसका चार्ट अगर आपसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग निकला फिर ये पॉसिबल नहीं है, पर अगर उन उनका चार्ट आपके बराबर है या फिर आपसे छोटा है, लाइक पावर में, एनर्जी में अगर आपसे थोड़ा कम है, तो इस वक्त आप लोग बहुत ज़्यादा अपने शत्रु को लाइक डोमिनेट करेंगे और उनको डिफीट करेंगे। यहाँ पर आपके हेल्थ में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि मार्स जो है आपके आपके नींद को इस वक्त डिस्टर्ब कर देगा, जिसके वजह से आपके हेल्थ में प्रॉब्लम हो सकता है, डाइजेस्टिव ट्रैक में कोई प्रॉब्लम हो सकता है। एंड यहाँ पे आपके, क्योंकि देखिए मार्स का एट्थ एस्पेक्ट ट्रांसफॉर्मेशनल एस्पेक्ट होता है, तो अगर आप लोग मैरिड हो तो with in your married life कुछ यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे ट्रांसफॉर्म होंगे। अब वो किस टाइप का ट्रांसफॉर्मेशन होगा वो तो मैं यहाँ पे प्रॉपरली नहीं बता पाऊँगी, वो आपके हॉरोस्कोप के ऊपर डिपेंड करेगा। बट अगर आप लोग बिजनेस करते हो तो बिज़नेस में हो सकता है कि कोई कोई रूल्स आप लोगों ने नया चेंज किया, शायद हो सकता है कि कोई पुराना रूल है जो काम नहीं कर रहा है, कुछ नया रूल इम्प्लीमेंट किया आप लोगों ने, इस टाइप के कुछ कुछ ट्रांसफॉर्मेशन, या फिर आप लोगों ने कुछ मेजर स्टेप लिया, ताकि आपका बिजनेस में इम्प्रूवमेंट हो सके। तो आपके पार्टनर के साथ इस वक्त इस वजह से थोड़ा आर्ग्यूमेंट हो सकता है। ओके, एंड आपके अगर मान लो कि आप लोग मैरिड नहीं हो या फिर बिजनेस नहीं करते हो, बट आप लोग कहीं काम करते हो, वहाँ पे आपका प्रोजेक्ट पार्टनर है, तो प्रोजेक्ट पार्टनर नया चेंज हो सकता है, या फिर अगर आप लोग रिलेशनशिप में हो और बहुत दिन से प्रॉब्लम हो रहा है तो ये जो प्लेसमेंट है ये आर्ग्यूमेंट को और भी ज़्यादा बढ़ाएगा। ओके, तो be careful on that part. तो आई होप कि आपको इस Video में से अच्छे इन्फॉर्मेशंस मिले होंगे। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Virgo यानी कन्या है तो मार्स आप लोगों के लिए आपके थर्ड हाउस एंड आपके एट्थ हाउस के रूलर है। मार्स आपके इलेवेंथ हाउस पे ट्रांजिट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे आपको सडन कोई गेन मिल सकता है। आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल में यहाँ पर सडनली कोई ट्रांसफॉर्मेशन आ सकता है, सडनली उनके साथ आर्ग्यूमेंट हो सकता है। और ये आर्ग्यूमेंट इस वजह से हो सकता है कि आप लोगों ने उनको अप्रोच किया है कि आपको थोड़ा हेल्प चाहिए, शायद उन्होंने नहीं किया, या फिर कुछ उन्होंने उल्टा सीधा आपको कहा। तो इन चीज़ों के वजह से आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल के साथ इस वक्त आ, कोई सडनली आर्ग्यूमेंट हो सकता है, और न तो आपको इस वक्त सडनली कोई गेन मिल सकता है, कोई अचीवमेंट मिल सकता है आपके वर्क स्पेस में, या फिर आपको इनहेरिटेंस सडनली मिल सकता है। क्यों मैं इनहेरिटेंस इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि एट्थ हाउस इनहेरिटेंस को रिप्रेजेंट करता है। तो आइदर आपके फैमिली मेम्बर्स की तरफ से और न तो आपके इन लॉज की तरफ से सडनली इस वक्त आपको कोई इनहेरिटेंस मिल सकता है। हो सकता है कि आपने बहुत दिनों पहले कोई लॉटरी या फिर लॉटरी के बारे में मैं नहीं बोलूँगी, सॉरी, मैं लॉटरी को प्रमोट नहीं करना चाहती हूँ, सॉरी फॉर दैट। मैं लॉटरी में पैसा किसी को भी इन्वेस्ट करने के लिए नहीं बोलूँगी। तो लाइक मान लो कि बहुत दिनों पहले आप लोगों ने किसी म्यूचुअल फंड में या फिर किसी इंश्योरेंस में आप लोगों ने पैसे इन्वेस्ट करके रखे थे, कोई एफडी करके रखा था, तो वो सडनली इस वक्त मैच्योर होने के, हो सकता है कि वो मैच्योर हुआ या फिर किसी तरीके से आपको किसी ने पैसे दिया, हेल्प किया, तो इस टाइप का सडन गेन्स इस वक्त आपको मिल सकता है। यहाँ पर कुछ भी आपको चाहिए होगा आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट डालना पड़ेगा, क्योंकि मार्स आपके थर्ड हाउस के रूलर है जो कि एफर्ट को रिप्रेजेंट करता है। ओके, तो अगर आपको भी कुछ चाहिए तो आपको एफर्ट डालना पड़ेगा। आपके एल्डर ब्रदर सिस्टर या फिर आपके यंगर ब्रदर सिस्टर को भी कुछ भी चाहिए इस वक्त, उनको एफर्ट डालना पड़ेगा। विदाउट एनी एफर्ट आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे, और हो सकता है कि एफर्ट आपको बाकी टाइम से ज़्यादा ही डालना पड़ेगा इस वक्त। ओके, यहाँ पर देखिए क्योंकि मार्स का आ, मार्स का या तीन एस्पेक्ट होता है, यानी मार्स जिस किसी भी हाउस में बैठते हैं उस घर से लेकर चार नंबर, सात नंबर और आठ नंबर घर में अपना दृष्टि डालते हैं और उन घरों को भी प्रभावित करते हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर मार्स आपके इलेवेंथ हाउस पे है, तो इलेवन, ट्वेल्थ, वन, टू, तो मार्स आपके सेकेंड हाउस में फोर्थ एस्पेक्ट डालेंगे। तो यहाँ पर आपको अपने स्पीच के ऊपर, अपने कम्युनिकेशन के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ इस वक्त आर्ग्यूमेंट होने के चांसेस है।
ओके, एंड ये चांसेस यहाँ पर क्या हो सकता है कि आइदर इनहेरिटेंस के वजह से कोई प्रॉब्लम हो सकता है, ना तो पैसों के रिलेटेड किसी चीज़ के वजह से आपके साथ आपके फैमिली मेम्बर का इस वक्त आर्ग्यूमेंट हो सकता है। तो अगर आर्ग्यूमेंट अननेसेसरी है तो उसको प्लीज़ अवॉइड कीजिए, अगर नेसेसरी भी है तो आर्ग्यूमेंट से देखो कुछ होगा तो नहीं, तो कोशिश करो कि बिना आर्ग्यूमेंट के लॉजिकली अगर आप चीज़ों को समझा सकते हो तो वो ज़्यादा बेहतर रिजल्ट लाएगा इस वक्त। यहाँ पर क्योंकि मार्स का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके फिफ्थ हाउस पे पड़ रहा है, तो अगर आप लोग ऑलरेडी पेरेंट्स हो तो इस वक्त आप लोग अपने बच्चों की तरफ एंड उनके एडुकेशन की तरफ बहुत ज़्यादा आप लोग पॉजिटिव हो जाएंगे। हो सकता है कि over possessive and over protectiveness के वजह से आप लोग अपने बच्चों के ऊपर हाथ भी उठा सकते हो, तो इस टाइप का कोई आ, हरकत आप लोग मत कीजिए, क्योंकि अगर आप लोग ओवरली प्रोटेक्टिव हो जाएंगे, ओवरली पॉजिटिव हो जाएंगे उनके पढ़ाई को लेकर, तो हो सकता है कि उनका जो अदर एस्पेक्ट है, जैसे बच्चों का खेलना ज़रूरी है, उनका एक लाइक उनके लाइफ में एक एक्टिविटी होना ज़रूरी है। ऐसा तो नहीं है कि हर वक्त पढ़ना ही चाहिए या फिर हर वक्त कोई एक पर्टिकुलर चीज़ प्रैक्टिस करना चाहिए। तो इस वक्त आपको उन चीज़ों को समझना पड़ेगा। हो सकता है कि वो लोग थोड़ा इस वक्त ज़्यादा आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, थोड़ा ज़्यादा आप लोगों को परेशान करेंगे, तो आप लोगों ने उनको मार दिया, लाइक थोड़ा बहुत मार पीट दिया, तो ये सब करने से कुछ होगा नहीं। वो लोग भी मार्स के इस इन्फ्लुएंस के अंदर ही है, आपको इन चीज़ों को समझना पड़ेगा। अगर आप लोग खुद एडुकेशनल फील्ड पे हो तो यहाँ पर आप लोग अपने खुद के पढ़ाई के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो जाएंगे। अगर आप लोग इन्वेस्टर्स हो या फिर किसी और के लाइक इन्वेस्टर्स हो, या फिर आप लोग मान लो कि stock market, share market, bitcoin ऐसे चीज़ पर अगर आप लोग इन्वेस्ट करते हो तो वो इन्वेस्टमेंट आपको केयरफुली करना होगा, क्योंकि उस इन्वेस्टमेंट से depending upon your chart and आपका अभी का करंट महादशा लॉर्ड एंड अंतर्दशा लॉर्ड कैसा है, इन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करके आइदर उन इन्वेस्टमेंट के वजह से आपको गेन्स मिल सकता है और ना तो आपके पैसे भी डूब सकते हैं। तो इन चीज़ों के ऊपर आपको थोड़ा केयरफुल होना पड़ेगा। एंड मार्स का क्योंकि देखिए एट्थ एस्पेक्ट आपके सिक्स्थ हाउस पे आ रहा है, तो डेफिनेटली इस वक्त आप अपने आपका शत्रु इस वक्त बहुत ज़्यादा आपके ऊपर डोमिनेट होने की कोशिश करेगा। ओके, क्योंकि मार्स का एट्थ एस्पेक्ट जनरली अच्छे रिजल्ट से ज़्यादा बुरे रिजल्ट ज़्यादा लेके आते हैं। तो यहाँ पे आपको अपने daily work life, daily work routine में अपने एनिमीज़ का आ, थोड़ा ख़ास ध्यान रखना पड़ेगा कि वो आपको ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम ना कर सके, तो उनके ऊपर थोड़ा आपको केयरफुल होना पड़ेगा, किससे क्या बात कर रहे हो, इन चीज़ों के ऊपर थोड़ा आपको केयरफुल होना पड़ेगा। ओके, एंड अपने हेल्थ के ऊपर थोड़ा ध्यान रखिए, क्योंकि मार्स का एट्थ एस्पेक्ट आपके सिक्स्थ हाउस पे है। सिक्स्थ हाउस आपके हेल्थ एंड वेल बीइंग को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये Video अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी एसेंडेंट Libra यानी तुला है तो मार्स आप लोगों के लिए आपके सेकेंड हाउस एंड आपके सेवेंथ हाउस के रूलर है। मार्स आपके टेंथ हाउस पर ट्रांजिट कर रहे हैं Cancer Sign पर। तो देखिए ये एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है, एक बहुत ही अच्छा योगा है फॉर करियर अचीवमेंट, ठीक है। करियर सक्सेस के लिए बहुत ही अच्छा योगा है बिकॉज यहाँ पे देखिए सेकेंड हाउस के रूलर आपके टेंथ हाउस पे आ रहे हैं, तो डेफिनेटली सेकेंड हाउस आपके मनी सिचुएशन को रिप्रेजेंट करता है, आपके ओवरऑल वैल्यू सिस्टम को रिप्रेजेंट करता है। तो ये दर्शाता है कि आप अपने काम को बहुत ज़्यादा वैल्यू देंगे, आपके काम के वजह से आपको यहाँ पर पैसे मिलेंगे, आपको रिकग्निशन मिलेगा, आपको सक्सेस मिलेगा। क्योंकि सेवेंथ हाउस जो है वो प्रमोशन को रिप्रेजेंट करता है, बिजनेस को रिप्रेजेंट करता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे अगर आप लोग बिजनेस करते हो या फिर अगर आप लोग जॉब्स जॉब करते हो तो डिपेंडिंग अपॉन कि अगर आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड इस वक्त प्रमोशन की तरफ इंडिकेशन दे रहा है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे आपको कोई प्रमोशन मिल सकता है, और नहीं तो कम से कम यहाँ पे कुछ आपके अच्छे काम के वजह से कुछ रिकग्निशन मिल सकता है। और नहीं तो क्योंकि मार्स देखिए डेबिलिटेटेड है, बट क्या होता है कि जब मार्स डेबिलिटेटेड होता है तो वो अपने पोजीशन को लेके, अपने पावर को लेके बहुत ही पॉजिटिव हो जाता है, वो इनसिक्योर हो जाता है कि क्या उस वो लाइक क्या मार्स अपना पोजीशन होल्ड करके रख सकता है, क्योंकि मार्स को बहुत लो फील होता है। तो इसके वजह से मार्स क्या क्या करता है, अपने पोजीशन के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव हो जाता है। कोई भी उसके पोजीशन को पाने के लिए या फिर छीनने के लिए अगर आता है तो मार्स ओवर प्रोटेक्टिव हो जाते हैं अपने पोजीशन के तरफ। तो इसीलिए आप अपने करियर के तरफ ओवरली आप लोग काम करना शुरू कर देंगे, ओवरली ऑब्सेस्ड हो जाएंगे, ज़्यादा वैल्यू देंगे ताकि आपके वर्क स्पेस में आपका पोजीशन कोई छीन ना सके। तो इसीलिए टेंथ हाउस में debilitated Mars at least exalted Mars से कहीं गुना ज़्यादा होता है, ठीक है। स्पेसिफिकली अगर आप लोग बिजनेस करते हो तो ये मार्स आपको और ज़्यादा बेहतर रिजल्ट देता है, क्योंकि जब मार्स एग्जॉल्टेड होता है, मान लो कि मार्स Capricorn Sign पे है, तो Capricorn Sign कौन रूल करता है? सैटर्न रूल करता है। सैटर्न सर्वेंट है, सैटर्न सबसे पहले आपको डिसिप्लिन्ड होना सिखाता है। वहीं पर Cancer Sign पे जब मार्स होते हैं तो तब मार्स अपने पोजीशन को लेके बहुत ही ज़्यादा वो इनसिक्योर हो जाते हैं, जिसके वजह से मार्स कोई भी हद तक जा सकता है अपने पोजीशन को, अपने पावर को रिटेन करने के लिए। जब आप बिजनेस करते हो, अगर आप सीधे तरीके से जाते हो बिजनेस करते हो तो उसमें जितना प्रॉफिट होता है, पर पर अगर आप लोग वही थोड़ा आड़ा टेढ़ा कोई दूसरा रास्ता लेके अगर कुछ काम करते हो उसमें आपका मुनाफा ज़्यादा होता है। आई होप कि मैं आपको समझा पा रही हूँ कि क्या बोल रही हूँ।
खास कर कर आजकल के ज़माने में कोई भी बिजनेस करता है, चाहे वो कितना ही छोटा या फिर बड़ा बिजनेसमैन क्यों ना हो, कुछ ना कुछ बिहाइंड द सीन्स डीलिंग चलता है। आजकल के ज़माने में बहुत कम लोग हैं जो सीधी तरीके से बिजनेस करते हैं, कोई उसमें बिहाइंड द सीन डीलिंग नहीं होता है। तो यहाँ पर मार्स इसी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। तो मैनिपुलेटिव सिचुएशन के लिए मार्स का ये पोजीशन एकदम परफेक्ट है। करियर सिचुएशन में एनिमी को कैसे आप लोग लॉजिकली और कैसे आप लोग स्ट्रेटजी बना के उसको डिफीट कर सकते हो, उसके लिए ये पोजीशन मार्स का बहुत अच्छा है। ओके, बट देखिए मार्स का ना तीन स्पेशल एस्पेक्ट भी होता है कि मार्स जिस किसी भी हाउस में ट्रांजिट करते हैं उस घर से लेकर चार चार नंबर, सात नंबर और आठ नंबर घर में अपना दृष्टि डालते हैं और उन घरों को भी प्रभावित करते हैं। तो डेफिनेटली मार्स का फोर्थ एस्पेक्ट आपके लग्ना पे होगा, सेवेंथ एस्पेक्ट आपके आपके फोर्थ हाउस पे होगा एंड आपका जो एट्थ एस्पेक्ट है मार्स का वो आपके फिफ्थ हाउस पे होगा। तो आपको अपने खुद के हेल्थ के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा कि यहाँ पर क्या हो सकता है कि आप लोग ओवर मैनिपुलेशन के चक्कर में आपका मैनिपुलेशन बाहर आ सकता है, कोई और आपके मैनिपुलेशन को एक्सपोज कर सकता है। तो यहाँ पे आपको इतना भी कुछ मैनिपुलेशन नहीं करना है जिससे आपके ओवरऑल नेम फेम रिकॉग्निशन में कोई दाग लगे। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। दूसरा है कि आप लोग नेचुरली बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाएंगे, तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होना है। एंड ये सेम एग्रेसिवनेस अगर आप लोग पेरेंट्स हो तो आप अपने बच्चों के ऊपर दिखाएंगे, अगर आप लोग हाउस होल्डर्स हो तो अपने फैमिली के ऊपर आप लोग दिखाएंगे, अगर आप लोग अपने फैमिली के साथ रहते हो तो उनके ऊपर दिखाएंगे। तो इन ऐसा सिचुएशन आपको क्रिएट नहीं करना है अपने पर्सनल लाइफ में। ओके, आपको समझना होगा हर किसी को स्पेस चाहिए। अगर आप हर किसी के स्पेस के अंदर घुस के उनको डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे तो ऑफ कोर्स वो लोग भी यहाँ पे आप प्रोटेस्ट करेंगे। तो इन चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा। ओके, एंड यहाँ पे आपका आपके फिजिकल बॉडी को कोई चोट लग सकता है क्योंकि लगना आपका फिजिकल बॉडी होता है। मार्स का फोर्थ एस्पेक्ट कॉन्करिंग एस्पेक्ट होता है और naturally Mars burn, cut, bruises को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर छोटे मोटे से लेकर कुछ मीडियम एवरेज कुछ चीज़ें इस वक्त आप लोग फेस कर सकते हो अपने हेल्थ के रिलेटेड। वो आपके हॉरोस्कोप के ऊपर, आपके प्लानिटरी अदर पोजीशन के ऊपर, आपके करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, इनके ऊपर डिपेंड करके होगा। तो बी केयरफुल, ठीक है। तो आई होप कि आपको मैंने अच्छा गाइडेंस मैंने दिया है जिससे आपको फ़ायदा होगा। तो अगर आपको यह Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Scorpio यानी Vrishchik है तो मार्स आपके लिए आपके लग्न एंड आपके सिक्स्थ हाउस को रूल करते हैं। मार्स आपके नाइन्थ हाउस पर ट्रांजिट करेंगे। तो एजुकेशन के लिए, पिलग्रिमेज के लिए या फिर अपने करियर के लिए आपको लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे ट्रैवलिंग करना पड़ सकता है। लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस में ट्रैवलिंग करते वक्त आपको कोई प्रॉब्लम हो सकता है, आर्ग्यूमेंट हो सकता है, ठीक है। तो आपको लाइक थोड़ा केयरफुल होना पड़ेगा तो वो आर्ग्यूमेंट आपके फादर के साथ हो सकता है, गुरु के साथ हो सकता है, मेंटोर के साथ हो सकता है, और नहीं तो जो पैसेंजर्स होंगे ट्रैवलिंग करते वक्त उन लोगों के साथ प्रॉब्लम हो सकता है यहाँ पर। क्योंकि देखिए मार्स का जो लाइक क्या बोलते हैं, मार्स का तीन स्पेशल एस्पेक्ट होता है। तो मार्स जिस किसी भी हाउस में बैठते हैं उस हाउस से लेकर चार नंबर, सात नंबर और आठ नंबर घर में अपना दृष्टि डालते हैं और उन घरों को भी प्रभावित करते हैं। तो मार्स का, मार्स क्योंकि आपके नाइन्थ हाउस पर है तो आपके नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, आपके ट्वेल्थ हाउस पर, आपके थर्ड हाउस पर एंड आपके फोर्थ हाउस पर दृष्टि होगा मार्स का। तो क्योंकि मार्स आपके ट्वेल्थ हाउस पर दृष्टि डाल रहे हैं तो डेफिनेटली इस वक्त आपके नींद में डिस्टर्बेंस आ सकता है। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि अननेसेसरी कोई डाउट होगा आपके दिमाग में, उसके बारे में आप लोग सोच रहे हो, उसका कोई लॉजिक नहीं है, अननेसेसरी है, आप लोग सोच रहे हो। हो सकता है कि आप लोग ट्रैवल कर रहे हो किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे, तो आप लोग आइसोलेट हो गए हो, अब आपको बुरा लग रहा है, आप मिस कर रहे हो अपने फैमिली मेम्बर को, तो इसके वजह से आपको नींद नहीं आ रहा है, तो ये सब चीज़ें हो सकते हैं। और ना तो कोई अननेसेसरी डाउट है, प्रॉब्लम है, इन चीज़ों के वजह से हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज़ होगा कि क्योंकि थर्ड हाउस पे मार्स का एस्पेक्ट होगा, मार्स डेबिलिटेटेड है, तो यहाँ पे आपको अपने कम्युनिकेशन के ऊपर थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप लोग टीचिंग इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो या फिर मीडिया इंडस्ट्री, न्यूज़ रिपोर्टर्स हो या फिर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हो, बी वेरी केयरफुल, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों का कम्युनिकेशन के वजह से यहाँ पे कुछ सडन अप्स एंड डाउन्स हो सकते हैं। क्योंकि मार्स का एट्थ एस्पेक्ट आपके फोर्थ हाउस पे होगा, जो कि आपके माँ को रिप्रेजेंट करता है, फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, मेंटल पीस को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर किसी ना किसी वजह से आपके मेंटल पीस में and with in your family कुछ ना कुछ सिचुएशंस ऐसे क्रिएट होंगे जिसके वजह से आप लोगों के साथ आपके माँ का या फिर आपके फैमिली मेम्बर्स का आर्ग्यूमेंट हो सकता है। अगर आप लोग घर परचेस कर रहे हो, घर शिफ्ट करने की कोशिश कर रहे हो किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे, किसी और जगह पे घर ले रहे हो, तो बी वेरी केयरफुल। जो डॉक्यूमेंट्स है उसमें सभी लॉजिक, मतलब उसमें सभी पॉइंट लॉजिकली लिखा है कि नहीं, क्या लिखा है डॉक्यूमेंट में, सभी चीज़ों को प्रॉपरली देख लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद ही आप लोग कोई लैंड या फिर कोई गाड़ी आप लोग परचेज़ कीजिए, या फिर कहीं और पर भी अगर आप लोग रेंट पे जा रहे हो तो वहाँ पर भी आपको केयरफुल होना पड़ेगा, ठीक है, कि आसपास का सिचुएशन कैसा है, जिसके पास आप लोग रेंट ले रहे हो वो घर अच्छा है कि नहीं, सभी चीज़ों को आप लोग देख लीजिए, ना तो प्रॉब्लम हो सकता है। और इन्हीं चीज़ों के वजह से मेंटल पीस में थोड़ा डिस्टर्बेंस आएगा आपका, okay. And father, guru, mentor के साथ इस वक्त आर्ग्यूमेंट से थोड़ा बचे रहे। एंड अपने दिमाग को अगर शांत करना है तो आप लोग मेडिटेशन कर सकते हो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें करने से आपको बेहतर होगा। हो सकता है कि ट्रैवलिंग के वक्त पहली बार आपको टिकट ना मिले, दूसरे बार आपको ट्राई करना पड़े, ऐसे सिचुएशन क्रिएट हो सकते हैं। तो आपको थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लेके थोड़ा प्लानिंग कीजिए चीज़ों को, तब जाके चीज़ें धीरे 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 रिजॉल्व हो जाएंगे, ओके। तो अगर आप लोगों को ये Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Sagittarius यानी Dhanu है तो मार्स आप लोगों के लिए आपके फिफ्थ हाउस एंड आपके ट्वेल्थ हाउस के रूलर है। मार्स आपके एट्थ हाउस पर ट्रांजिट करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मार्स ने एक विपरीत राजयोगा बनाया है यानी रिवर्सल ऑफ मिसफॉर्चून। तो क्योंकि क्योंकि eighth house and twelfth house दोनों ही दुष्टाना हाउसेस है एंड मार्स इसमें से ट्वेल्थ हाउस के रूलर है, मार्स यहाँ पे एट्थ हाउस पे आ रहे हैं, तो ऐसे कॉम्बिनेशन को ही विपरीत राजयोगा कहा जाता है, जहाँ पर फर्स्ट आप लोगों को कुछ सडन अप्स एंड डाउन्स को फेस करना होता है, कुछ चैलेंजेस आते हैं उसका सामना करना पड़ता है एंड जैसे ही आप उन चैलेंजेस को सामना करते हो, आ, कोई भी एनिमी आता है उसको डिफीट करने के लिए आप लोग लग जाते हो, तब क्या होता है, ये जो योगा है वो एक्टिवेट होता है। एंड अगर आप लोगों ने कोई गलती नहीं की है, अगर आप लोग निर्दोष हो, या फिर मान लो कि यहाँ पे कोई एनिमी सिचुएशन नहीं है, कोई ऑब्स्टेकल वाला सिचुएशन है जो नेचुरल है, तो ऐसे सिचुएशन में फिर मार्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं कि उन सिचुएशंस को आपको ओवरकम करे, आप लोग ओवरकम कर पाए उन सिचुएशंस को। एंड नॉट ओनली दैट, इसके बाद आपको आ, कुछ गेन मिलता है, कुछ सक्सेस मिलता है। बट जैसे कि ये जो हाउसेस है वो दुष्टाना हाउस है, तो सबसे पहले आपको कुछ बैड सिचुएशंस का सामना करना पड़ता है, उसी के बाद आपको गेन्स एंड अचीवमेंट मिलता है। तो मार्स ने ये योगा यहाँ पे बनाया है। एंड यहाँ पे क्या हो सकता है कि क्योंकि ट्वेल्थ हाउस जो है वो ट्रैवल वाला हाउस है, eighth house sudden ups and downs and suddenly कुछ जो भी चीज़ें होता है इन चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है, सडन एनर्जी कनेक्टेड है। तो यहाँ पे सडनली आपको अपने एडुकेशन के वजह से या फिर अपने किसी भी काम के वजह से आपको कोई शॉर्ट डिस्टेंस या फिर लॉन्ग डिस्टेंस स्पेस में सडनली ट्रैवलिंग करना पड़ सकता है। सडनली आपके दिमाग में बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी या फिर सेक्सुअल डिज़ायर आपके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है, क्योंकि देखिए eighth house and twelfth house दोनों ही मोक्षा हाउसेस है, ठीक है। अब इसमें से अब दोनों मोक्षा हाउसेस जैसे है बिल्कुल वैसे ही दोनों हाउसेस ही बेड प्लेजर्स को भी रिप्रेजेंट करता है। ओके, तो इसी वजह से डिपेंडिंग अपॉन योर चार्ट कि आपके हॉरोस्कोप में eighth house, twelfth house and आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड एंड मार्स का नेचुरल पोजीशन कैसा है, उसके ऊपर बेस करके आइदर आप लोगों के अंदर स्पिरिचुअल एक्टिविटी करने का इच्छा बहुत ज़्यादा होगा, सडनली आप लोग स्पिरिचुअल एक्टिविटी की तरफ ज़्यादा आप लोग इंक्लाइंड होंगे, और न तो यहाँ पे सडनली आप लोग ट्रैवलिंग कर सकते हो या फिर ट्रैवलिंग कर आप लोग ट्रैवल करेंगे और अगर आप लोग सिंगल हो तो सडनली किसी इंसान के साथ आपकी मुलाकात हो सकती है, आ, तो वहाँ पर कुछ हो सकता है। तो इस टाइप का सिचुएशन भी यहाँ पे बन रहा है। देखिए सबके साथ सब सिचुएशंस मैच नहीं करेंगे क्योंकि ये जनरलाइज्ड प्रेडिक्शन है। मैं सिर्फ ट्रांजिट एनर्जी के बारे में यहाँ पे बता रही हूँ, तो जिसके लिए जो भी चीज़ें एप्लीकेबल है सिर्फ उन्हीं चीज़ों के बारे में आप लोग समझिए। अदर जो चीज़ जैसे कि हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग ट्रैवलिंग इस वक्त नहीं करेंगे, तो ऐसा मानने की ज़रूरत नहीं है कि ज़ोर ज़बरदस्ती ही आप लोग समझ रहे हो कि अगर ट्रैवलिंग होगा तो आपके साथ ये सब चीज़ें भी होंगे, ठीक है। तो जो चीज़ें आप लोगों के साथ लगता है कि मैच हो सकता है, सिर्फ उन्हीं चीज़ों को आप लोग मान के चलिए, बाकी चीज़ों को उतना सीरियसली लेने की ज़रूरत नहीं है। अब क्योंकि मार्स आपके फिफ्थ हाउस के भी रूलर है, तो अगर आप लोग कोई भी stock market, share market, bitcoin या फिर आप लोग किसी और के बिजनेस में पैसा लगाते हो इस टाइप का, या फिर फिल्म मेकिंग, ऐसे टाइप के अगर कोई भी काम आप लोग करते हो तो इन्वेस्टमेंट करने से पहले प्लीज़ आप लोग थोड़ा समझ लीजिए, क्योंकि eighth house sudden ups and downs को रिप्रेजेंट करता है। तो आपका इस टाइप का इन्वेस्टमेंट में डिपेंड करेगा कि आपको गेन मिलेगा कि आपका पैसा डूब जाएगा, वो डिपेंड करेगा आपके चार्ट के ऊपर कि आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड किस चीज़ की तरफ इंडिकेशन दे रहा है, इंक्लूडिंग आपका डी इलेवन चार्ट होता है, डी टू I R chart होता है, ये सब जो है वो वेल्थ को रिप्रेजेंट करता है। आपको सक्सेस मिलेगा, पैसे मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इन चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। तो इन सभी चार्ट में आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड, पर्यंतरदशा लॉर्ड का पोजीशन कैसा है, इन चीज़ों को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है टू सी कि इस वक्त आपके इन्वेस्टमेंट के वजह से आपको गेन मिलेगा कि आपका पैसा डूबेगा। तो क्योंकि मार्स का ये जो पोजीशन है वो थोड़ा वियर्ड है, थोड़ा उतना ज़्यादा अच्छा पोजीशन नहीं माना जाता है, तो इस वजह से मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी कि अगर आप लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो प्लीज़ सोच समझ करके इन्वेस्ट कीजिए, नहीं तो उसमें बाद में प्रॉब्लम हो सकता है। सिमिलरली अगर आप लोग आ, कोई भी इंश्योरेंस पॉलिसी या फिर कुछ भी आप लोग परचेस कर रहे हो या फिर अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो तो बी केयरफुल, बिना सोचे समझे किसी और के इन्फ्लुएंस में आके पैसा कहीं पर भी इन्वेस्ट मत कीजिए। आपको खुद को पता होना चाहिए कि उस पैसों में से कितना रिटर्न आपको मिलेगा, वो पैसा डूबेगा कि वो पैसा आपको एटलीस्ट सही सलामत मिल जाएगा। इन चीज़ों को आपको ही समझना पड़ेगा। अगर आप लोग occult and mystical knowledge related कोई भी स्टडी आप लोग कर रहे हो या फिर uh, मान लो कि हिस्ट्री लेके पढ़ते हो, जियोग्राफी, आर्कियोलॉजिस्ट, या फिर आप लोग स्पेस क्राफ्ट ये ये सब चीज़ें, या फिर uh, आप लोग oil mining, gas mining field, या फिर जो भी ज़मीन के नीचे जो भी चीज़ें होता है जैसे petroleum, oil, gas, gemstone, crystal, या फिर और भी जो भी लाइक मिट्टी रिलेटेड जो भी पढ़ाई होती है, ठीक है, एग्रीकल्चर, ये सभी चीज़ों के बारे में अगर आप लोग पढ़ाई करते हो तो या फिर काम करते हो तो यहाँ पे आपको सडन सक्सेस मिल सकता है।
ओके, तो ये सब कॉम्बिनेशन, ये सब योगास यहाँ पे बन रहा है। तो ये जो ट्रांजिट है मेजरली आपके लिए अच्छा है, बट येस कुछ ऑब्स्टेकल ज़रूर आएंगे जिसका आपको सामना करना पड़ेगा। ओके, तो आई होप कि आपको ये Video अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Capricorn यानी Makar है तो मार्स आप लोगों के लिए आपके फोर्थ हाउस एंड आपके इलेवेंथ हाउस के रूलर है। मार्स आपके सेवेंथ हाउस पर इस वक्त ट्रांजिट कर रहे हैं। तो देखिए ये एक योगा है जहाँ पर आप लोग अपना घर अगर आप लोग चेंज करना चाहते हो, किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे जाना चाहते हो, अपना घर स्विच करना चाहते हो, तो ये टाइम आप लोगों के लिए अच्छा है। एट द सेम टाइम यहाँ पर अगर आप लोग मान लो कि आप लोग शादी करना चाहते हो, ओके, एंड कुछ बहुत टाइम से आप लोग शादी करना चाहते हो या फिर आपका पार्टनर चाहिए, कोई पार्टनर ढूंढ रहे हो, तो यहाँ पर पोटेंशियल कोई पार्टनरशिप आपको मिल सकता है, पर वो पार्टनर आपके लिए अच्छा होगा कि बुरा होगा वो आपके चार्ट के ऊपर ही डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे आपको बहुत ही सोच समझ करके किसी को एक्सेप्ट करना है या फिर किसी को रिजेक्ट करना है। एट द सेम टाइम अगर आप लोग बिजनेस करते हो एंड ऑलरेडी कोई पार्टनरशिप में आप लोग बिजनेस करते हो, और अगर पार्टनरशिप में बिजनेस नहीं भी करते हो पर फिर भी आपका कोई लाइफ पार्टनर है या फिर आपका आप कोई रिलेशनशिप में हो, तो यहाँ पे आपका पार्टनर आपको जो सजेशन देंगे, जो जो सजेशंस देंगे, उस सजेशन के वजह से आपको कुछ मेजर गेन्स एंड अचीवमेंट मिल सकता है। एंड uh, यहाँ पे आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल के द्वारा दिया गया कोई सजेशन भी आपको इस वक्त बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है आपके करियर में ग्रोथ होने के लिए, सक्सेस पाने के लिए, ठीक है, क्योंकि मार्स आपके इलेवेंथ हाउस के भी रूलर है। खास कर कर अगर कोई मेल फ्रेंड आपको कुछ कह रहा है, अगर बट अपना दिमाग भी लगाइए, पर आपको अगर लगता है कि आपका मे, कोई मेल फ्रेंड अगर कुछ कह रहा है, कुछ सजेशन आपको दे रहा है करियर में, आपके प्रोफेशनल लाइफ में, आपके बिजनेस के लिए, तो अगर आपको लगता है कि लॉजिकली वो चीज़ सही है तो प्लीज़ एक बार सुनिए, उस चीज़ को अप्लाई करने की कोशिश कीजिए अपने लाइफ में, तो उससे आपको अच्छा फ़ायदा मिल सकता है। अगर आप लोग बिज़नेस करते हो, ठीक है, तो बिज़नेस में आप लोग बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव हो जाएंगे इस वक्त। अपने बिज़नेस में अपने पोजीशन को, अपने क्लाइंट को होल्ड करने के लिए, अपने पास रखने के लिए आप लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा सतर्क हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा आप लोग एक्टिव हो जाएंगे। इसके वजह से कोई रॉन्ग डिसीजन, कोई रॉन्ग एक्शन आप लोग ले सकते हो, तो इस टाइप का कोई हरकत मत कीजिए। अगर आप लोग पार्टनरशिप में हो, चाहे वो मैरिज पार्टनर हो, कोई रिलेशनशिप हो या फिर कोई बिजनेस पार्टनरशिप हो, चाहे वो आपके बिजनेस पार्टनर को शिप हो या फिर क्लाइंट्स के साथ हो, आप लोग बहुत ज़्यादा डोमिनेट होने की कोशिश करेंगे उन लोगों को अपने पास रखने के लिए।
ओके, तो इसके वजह से भी कोई आर्ग्यूमेंट हो सकता है। तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ओवर पॉजिटिव नहीं होना है किसी भी चीज़ के तरफ। एट द सेम टाइम आपका पार्टनर भी आपको बहुत ज़्यादा डोमिनेट करने की कोशिश करेगा। क्यों? क्योंकि मार्स का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके लग्ना के ऊपर भी पड़ रहा है। इसका मतलब मार्स डायरेक्टली आपको यानी आपके लग्ना को एंड आपके सेवेंथ हाउस यानी आपके पार्टनर को, दोनों को ही इस वक्त इन्फ्लुएंस कर रहा है। तो डेफिनेटली आपका पार्टनर का जो दबाव होगा, आपके ऊपर जो प्रेशर होगा, वो आपसे कहीं गुना ज़्यादा होगा। ओके, क्योंकि मार्स का जो कॉन्सेंट्रेटेड एनर्जी है वो आपके सेवेंथ हाउस पर है, यानी मार्स का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके फर्स्ट हाउस यानी लग्ना पे पड़ रहा है, जिसके वजह से आपका पार्टनर यहाँ पे आपसे भी ज़्यादा डोमिनेटिंग नेचर का इस वक्त हो जाएंगे। तो आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कि सभी कोई इस इन्फ्लु इस मार्स का ये जो इन्फ्लुएंस है इसके अंदर है, तो आपको थोड़ा सा इंटेलिजेंस को यूज़ करना पड़ेगा एंड उसके हिसाब से सिचुएशन को आपको कंट्रोल करना होगा। मार्स का जैसे कि जो फोर्थ एस्पेक्ट है वो आपके टेंथ हाउस ऑफ करियर पे पड़ रहा है, तो अगर आप लोग जॉब करते हो तो अपने करियर में इस वक्त आप लोग अपने बॉसेस, अपने मैनेजर, अपने अथॉरिटीज़ को ओवरकम करने की कोशिश करेंगे। तो इस चक्कर में कोई फाइट्स, कोई आर्ग्यूमेंट हो सकता है with your boss authority and with your co worker. खास करके वो अगर कोई मेल फ्रेंड है या फिर कोई मेल बॉस है, मेल अथॉरिटी है, तो वहाँ से भी आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकता है, क्योंकि आप लोग उनको क्रॉस करने की कोशिश करेंगे और जब उन, ये चीज़ उन लोगों को समझ में आएगा <clears throat> सॉरी, और ये जब उन लोगों को समझ में आएगा तब वहाँ से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। Okay, so be careful and आपको अपने कम्युनिकेशन के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा एंड अपने फैमिली मेम्बर्स के ऊपर, अपने फूड हैबिट के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, कितना आप लोग खर्चा कर रहे हो उन चीज़ों के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि मार्स का एट्थ एस्पेक्ट आपके सेकेंड हाउस में पड़ेगा। ओके, तो आई होप कि आपको ये Video में से बहुत सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिले होंगे। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Aquarius यानी Kumbha है तो मार्स आप लोगों के लिए आपके थर्ड हाउस एंड आपके टेंथ हाउस के रूलर है। मार्स आपके सिक्स्थ हाउस पर Cancer Sign पे ट्रांजिट करेंगे। तो यहाँ पर अगर आप लोग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन देने वाले हो या फिर आप लोग स्पोर्ट्समैन हो, कोई कॉम्पिटिटिव लाइक एक्टिविटी आप लोग करने वाले हो, जैसे कि आप लोग स्पोर्ट्समैन हो, किसी कंपटीशन में आप लोग भाग ले रहे हो, या फिर अगर आप लोगों को uh, अपने करियर में ही बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव होने की ज़रूरत है, लाइक फॉर एग्जांपल कि आप लोग सेल्स में हो, मार्केटिंग में हो, तो वहाँ पे आपको एग्रेसिवली आपको अपने अपॉर्चुनिटी खुद बनाने होते हैं, कोई आपको सामने से नहीं देता है। तो ऐसे फील्ड में या फिर ऐसे सिचुएशन में मार्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, क्योंकि थर्ड हाउस आपके एफर्ट को रिप्रेजेंट करता है एंड कंपटीशन को रिप्रेजेंट करता है। सिक्स्थ हाउस आपके एनिमी, आपके ऑब्स्टेकल्स को रिप्रेजेंट करता है, कंपटीशन को भी रिप्रेजेंट करता है। अगर आप लोग लॉयर्स हो, आप लोग फाइट करते हो, तो पुलिसमैन हो, ठीक है, आर्मी ऑफिशियल्स हो, तो फिर ये तो फिर भी ये टाइम आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। Okay, at the same time अगर मान लो कि आप लोग ये सब चीज़ों में से कोई भी काम नहीं करते हो, कुछ और टाइप के कोई काम करते हो, फॉर एग्जांपल कि आप लोगों का खुद का कोई बिजनेस है, तो tenth house career in general को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो क्योंकि मार्स आपके टेंथ हाउस को ही रूल करते हैं, मार्स आपके सिक्स्थ हाउस पे, तो कैरियर में भी कोई भी चीज़ आपको करने के लिए इस वक्त बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिकल्स आएंगे, एनिमी आएंगे जो कि फिजिकली एंड लॉजिकली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होंगे, वो सामने से आके आपको फाइट करेंगे, कोई पीछे से फाइट बैक नहीं करेगा इस वक्त। जो भी आपके एनिमीज आएंगे, अगर इससे पहले आपको पता नहीं था कि आपका एनिमी कौन है जो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है आपके लाइफ में, तो इस वक्त चांसेस है कि वो लोग सामने आएंगे एंड सामने से वार करेंगे आपके ऊपर, क्योंकि मार्स एक सोल्जर है, मार्स एक फाइटर है। मार्स अगर किसी को अटैक करते हैं तो वो सामने से करते हैं, वो कभी भी पीछे से नहीं करेंगे। अगर आप लोग लॉयर्स हो तो आपका एनिमी इस वक्त बहुत ही एग्रेसिवली, जो ऑपोजिट जो लॉयर है वो बहुत ही एग्रेसिवली लॉजिकली वो आपको आके इस वक्त फाइट करेंगे आपके साथ। तो बी वेरी केयरफुल, क्योंकि इस वक्त आपका एनिमी बहुत ज़्यादा लाइक बहुत ज़्यादा वो लोग एग्रेसिव होंगे एंड उनका लॉजिक भी बहुत ज़्यादा होगा, वो बहुत ही मैनिपुलेटिव होंगे इस वक्त, क्योंकि मार्स जो है वो आपके सिक्स्थ हाउस पर डेबिलिटेटेड कंडीशन पे रहेंगे और जब मार्स डेबिलिटेटेड हो जाते हैं तो तब मार्स अपने पावर, अपने पोजीशन को लेकर बहुत ज़्यादा उनमें एक इनसिक्योरिटी आ जाता है, जिसके वजह से मार्स फिजिकल एग्रेशन के जगह पर वो फिर चीज़ों को मनूवर करने की कोशिश करते हैं, चीज़ों को मैनिपुलेट करने की कोशिश करते हैं, ताकि बाकी लोगों में झगड़ा हो और उनको इस चीज़ से फ़ायदा हो, ठीक है। तो ये सब टेंडेंसीज इस वक्त हो सकते हैं आपके के, आपके डेली प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल में, डेली लाइफ में चीज़ें काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकल हो जाएगा इस वक्त, तो आपको भी बहुत ही बुद्धिमानी के साथ चीज़ों को हैंडल करना पड़ेगा। एट द सेम टाइम क्या होगा कि यहाँ पे आपका क्योंकि सिक्स्थ हाउस यहाँ पे कमज़ोर पड़ रहा है, तो डेफिनेटली आपको इस वक्त अपने हेल्थ के ऊपर ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त डाइजेस्टिव ट्रैक में या फिर ब्लड रिलेटेड, मसल रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकता है। हो सकता है कि आपको, अगर आप लोग किचन में ज़्यादा काम करते हो, खाना बनाते हो, प्रोफेशनल शेफ़ हो, तो या फिर आप लोग ब्लैक स्मिथ हो, मार्स के रिलेटेड कोई काम करते हो, मतलब आप लोग इंजीनियर्स हो या फिर बहुत ज़्यादा अपने फिजिकल बॉडी को यूज़ करते हो का, कोई भी काम करने के लिए, तो यहाँ पर आपको चोटें लग सकती है। ओके, तो यहाँ पे आपको बहुत ही केयरफुली काम करना पड़ेगा। जो भी सिक्योरिटी मेजरमेंट्स है प्लीज़ उसको मेंटेन कीजिए, चाहे आप लोग कोई भी काम करते हो प्लीज़ इस वक्त आप लोग बहुत ही केयरफुल होके काम कीजिए। डॉक्टर्स हो तो डॉक्टरों के लिए एक चीज़ है कि एक्स्ट्रा ब्लड आप लोग अपने पेशेंट पार्टी से लेके रखो, क्योंकि हो सकता है कि अगर आप लोग ऑपरेशन कर रहे हो तो ब्लीडिंग ज़्यादा होने के चांसेस है। मैं क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि मार्स मार्स जो है वो ब्लड को रिप्रेजेंट करता है। ओके, नेचुरली जो सिक्स्थ हाउस है वो हीलिंग को भी रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि ओरिजिनल कालपुरुष कुंडली में Virgo सिक्स्थ हाउस में फॉल करता है एंड Virgo जो है वो हीलिंग साइन है। ओके, तो यहाँ पर ऑल्दो Virgo साइन नहीं है, आपके लिए CANCER Sign है सिक्स्थ हाउस पे, बट CANCER भी एक नरिश नरिशमेंट गिविंग साइन है। तो अगर आप लोग डॉक्टर्स हो, ओके, तो डॉक्टरों के लिए डॉक्टर किसको हील करते हैं, अपने पेशेंट को हील करते हैं। तो अगर आप लोग ऑपरेशन कर रहे हो एंड मार्स ब्लड को रिप्रेजेंट करता है, Mars naturally cut burns and bruises को रिप्रेजेंट करता है, तो हो सकता है कि यहाँ पे ब्लीडिंग टेंडेंसी ज़्यादा होंगे आपके पेशेंट में। तो इसीलिए ज़्यादा ज़रूरत से कम से कम थोड़ा सा ज़्यादा जितना आप लोग खुद भी प्रिजर्व कर पाएंगे ताकि ब्लड बर्बाद भी ना हो और वो काम में भी आ जाए। तो इस ऐसे सिचुएशंस आप आ, मतलब ऐसे चीज़ों के बारे में आप लोग पहले से ही तैयार करके रखिए, ना तो प्रॉब्लम हो सकता है बाद में, ठीक है। अब मार्स का देखिए फोर्थ एस्पेक्ट जो है वो आपके सिक्स सेवेंथ एट्थ नाइन्थ, वो आपके नाइन्थ हाउस पे पड़ेगा। मार्स का फोर्थ एस्पेक्ट आपके नाइन्थ हाउस पे होगा, मार्स का सेवेंथ एस्पेक्ट आपके ट्वेल्थ हाउस पे होगा एंड मार्स का एट्थ एस्पेक्ट आपके लग्ना पे होगा। तो यहाँ पे आपको भी लाइक चोटें लगने के चांसेस है आपके लाइफ में या फिर आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल में कोई चेंजेस आने की संभावनाएं है। यहाँ पर इस वक्त आपके नींद में डिस्टर्बेंस आ सकता है due to overload of work, और नहीं तो काम में जो परेशानी होगा, जो इस वक्त कोई ना कोई ऑब्स्टिकल आएगा तो उसके वजह से आपके नींद में डिस्टर्बेंस आ सकता है। करियर के वजह से किसी लॉन्ग डिस्टेंस या फिर किसी शॉर्ट डिस्टेंस प्लेस पे आपको ट्रैवलिंग भी करना पड़ सकता है, क्योंकि मार्स का जो फोर्थ एस्पेक्ट है वो आपके नाइन्थ हाउस पे है, सेवन्थ एस्पेक्ट आपके ट्वेल्थ हाउस पर है। अब वो आप लोग अब्रॉड ट्रैवलिंग करेंगे नहीं करेंगे वो आपके हॉरोस्कोप के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि अब्रॉड ट्रैवल के लिए आपके हॉरोस्कोप में भी प्रॉपर कॉम्बिनेशन होने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ किसी लॉन्ग डिस्टेंस या फिर कोई शॉर्ट डिस्टेंस प्लेस पे आप लोग ट्रैवलिंग कर सकते हो, और वो ट्रैवलिंग आपके करियर के वजह से ही होगा, क्योंकि मार्स आपके टेंथ हाउस के रूलर है एंड मार्स आपके थर्ड आपके सिक्स्थ हाउस पर है, जो भी एंड सिक्स्थ एंड टेंथ दोनों ही आर्था हाउसेज है। तो अपने प्रोफेशन के वजह से आप लोग किसी प्लेस पे ट्रैवल कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप लोग एडुकेशनल फील्ड पे हो तो एडुकेशन के लिए भी आप लोग ट्रैवलिंग कर सकते हो, क्योंकि थर्ड हाउस जो है वो आपके एडुकेशन को भी रिप्रेजेंट करता है। अगर आप लोग प्रोफे आप लोग सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हो या फिर बहुत ज़्यादा कम्युनिकेट करना पड़ता है आपको अपने करियर के वजह से, तो आपको बहुत ही सावधान होना पड़ेगा, क्योंकि मार्स आपके थर्ड हाउस के रूलर है, वो आपके सिक्स्थ हाउस पे आ रहे हैं, तो आपके कम्युनिकेशन के वजह से भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। ओके, एंड अगर आप लोग लाइक कोई गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन देना चाहते हो तो उसके वजह से भी आपको ट्रैवलिंग करना पड़ सकता है किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर। ओके, तो देखिए ओवरऑल जो है ये ट्रांजिट आपके लिए मिक्स बैगेज है, बोथ गुड एंड बैड दोनों चीज़ें ही यहाँ पे आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो बी केयरफुल, सावधानी से रहिए। एंड आई होप कि आपको ये Video अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, डेफिनेटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसके बाद भी जो भी मैं वीडियोस बनाऊंगी उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे, आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन मिलता रहे। एंड चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Pisces यानी Meen है तो मार्स आप लोगों के लिए आपके सेकेंड हाउस एंड आपके नाइन्थ हाउस के रूलर है। मार्स आपके फोर्थ हाउस पर यहाँ पे ट्रांजिट करने वाले हैं। तो डेफिनेटली ये एक बहुत ही पॉजिटिव ट्रांजिट होने वाला है आप लोगों के लिए, चाहे आप लोग कोई भी क्रिएटिव प्रोफेशनल फील्ड पे हो या फिर आर्टिस्टिक प्रोफेशनल फील्ड पे हो या फिर आप लोग कोई भी कंसल्टेशन, एडुकेशन या फिर आ, कोई भी स्पेकुलेशन बिजनेस पे हो, आप लोगों के लिए ये टाइम बहुत अच्छा है। यहाँ पे दो दो धन योगा बन रहा है क्योंकि मार्स आपके second house and and ninth house के रूलर है, दोनों ही मनी हाउसेस है, ठीक है। वो आपके फिफ्थ हाउस पे आ रहा है, तो ये एक दो दो राजयोगा यहाँ पे बन रहा है फॉर गेनिंग मनी, ठीक है। तो अगर आप लोग कोई भी बिजनेस करते हो ये टाइम आप लोगों के लिए अच्छा है। अगर आप लोग केरी आप अगर आप लोग एडुकेशनल फील्ड पे हो तो एडुकेशन में आपको सक्सेस मिलेगा, गेन मिलेगा, अचीवमेंट मिलेगा। बट यहाँ पे अगर आप लोग पेरेंट्स हो तो आपके बच्चों के एडुकेशन में भी यहाँ पे आपको सक्सेस मिलेगा, बट यहाँ पे आप लोगों को ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। यहाँ पे नेचुरली आप लोग अपने बच्चों के एडुकेशन की तरफ बहुत ज़्यादा फोकस्ड हो जाएंगे। तो पहले ये चीज़ थोड़ा हार्श लगेगा आपके बच्चों के लिए कि आप लोग बहुत ज़्यादा उनको फोर्स कर रहे हो पढ़ाई करने के लिए, या फिर खुद अपने आप को बहुत ज़्यादा फोर्स कर रहे हो चीज़ों को अचीव करने के लिए। बट बाद में ये जो फोर्सेस अभी आप लोग डालेंगे ये बाद में आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट ला के देगा। तो बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप अननेसेसरीली बहुत ज़्यादा फोर्सफुल हो जाएंगे। अगर अननेसेसरी नहीं है, आई मीन अगर नेसेसरी नहीं है कि आप लोग बहुत ज़्यादा फोर्स करें कोई भी चीज़ को पाने के लिए regarding this kind of things, तो यहाँ पर आपको उतना ज़्यादा फोर्सफुल नहीं होना है। बट अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा बहुत दिनों से पढ़ाई नहीं किया है या, या फिर आप लोगों ने भी बहुत टाइम तक अपने पढ़ाई को नेगलेक्ट किया है, तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, फिर आपको बहुत अच्छा सक्सेस मिलेगा। Okay, at the same time यहाँ पे आप लोग अपने बच्चों की तरफ ओवरली पॉजिटिव हो सकते हो, जिसके वजह से आपके बच्चों के साथ आपका जो रिलेशनशिप है उसमें प्रॉब्लम होगा, आर्ग्यूमेंट होने के चांसेस है। एडुकेशन के लिए अगर आप लोग किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर ट्रैवलिंग कर रहे थे अब तक, तो आप लोग घर में आ सकते हो, और नहीं तो अगर आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस में ट्रैवलिंग करना चाहते हो तो इस वक्त आप लोग ट्रैवलिंग भी कर सकते हो। तो यहाँ पे दोनों केसेस ही यहाँ पे देखने को मिल सकता है। यहाँ पर ओवरऑल आपके अंदर क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। अगर आप लोग सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हो, बहुत ज़्यादा कम्युनिकेट करते हो, या फिर आप लोग पॉलिटिकल फील्ड पे हो, तो भी आपका आपके अंदर कम्युनिकेशन करने का जो चार्म है, जो ऑरा है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। आपके अंदर नेचुरली एक बहुत ही अच्छा, पर देखिए यहाँ पे क्या होगा कि आपके अंदर एक लाइक किस तरह से आप लोग कम्युनिके आप लोग कम्युनिकेट करने से किस तरह से आपको फ़ायदा होगा, ऐसे चीज़ें आपके दिमाग में इस वक्त आने लगेंगे। तो इस चीज़ को अगर आप लोग पॉजिटिवली यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलेगा, और अगर इस चीज़ को आपने नेगेटिवली यूज़ किया फिर आपको प्रॉब्लम हो सकता है। लाइक फॉर एग्जांपल कि अगर आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों को मैनिपुलेट करके अपने फ़ायदे में बहुत ज़्यादा आप लोग लेने की कोशिश कर रहे हो तो उस चक्कर में आप लोग कोई गड़बड़ कर सकते हो। पर अगर आप लोगों ने लिमिटेशन में रह के चीज़ों को अपने मुताबिक चलाने की कोशिश की, अपने तरफ अपने फ़ायदे के लिए अगर आप लोगों ने घुमाने की कोशिश की, तो फिर वो चीज़ आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगा। तो यहाँ पे जो भी आपको करना है वो वो लिमिट में रह के करना है, ओवर एक्सेस कुछ भी नहीं करना है। अब देखिए मार्स का तीन एस्पेक्ट होता है, यानी मार्स आपके फिफ्थ हाउस पर है तो Mars fifth six seventh eighth, यानी मार्स का जो फोर्थ एस्पेक्ट है वो आपके एट्थ हाउस पे जाएगा, मार्स का सेवेंथ एस्पेक्ट आपके इलेवेंथ हाउस पे होगा, एंड मार्स का एट्थ जो एट्थ एस्पेक्ट है वो आपके ट्वेल्थ हाउस पे होगा। तो डेफिनेटली यहाँ पे क्या होगा कि मार्स का फोर्थ एस्पेक्ट आपके एट्थ हाउस पर है, तो इस वक्त आप लोग बहुत ज़्यादा सिक्रेटिव हो जाएंगे या फिर सिक्रेटिव चीज़ों की तरफ आप लोगों का ध्यान होगा। अगर आप लोगों का education history, archaeology, geography, geology, fossils या फिर अगर आप लोग रिसर्चर हो, आप लोग मास्टर्स करने की कोशिश कर रहे हो किसी चीज़ को, occult, mystical knowledge, gemstone, mine field या फिर एग्रीकल्चर या फिर मिट्टी को लेकर जो स्टडी होता है, या फिर अर्थ के अंदर जो मान लो कि आ, जैसे कोई कोई लाभा को लेकर बहुत ज़्यादा स्टडी करता है, लाभा कहाँ पे रहता है, वो ज़मीन के नीचे रहता है, जेम स्टोन, क्रिस्टल या फिर ऑयल, गैस, माइनिंग, इस टाइप का कोई भी अगर इंडस्ट्री के साथ आप लोग कनेक्टेड हो या फिर ऐसे एडुकेशन के साथ अगर आप लोग कनेक्टेड हो तो डेफिनेटली ये टाइम आप लोगों के लिए अच्छा है। अगर आप लोग पीएचडी कर रहे हो, केमिकल के रिलेटेड कोई स्टडी कर रहे हो या फिर इंजीनियरिंग फील्ड में ही आप लोग बहुत ही ज़्यादा कुछ डीप आप लोग स्टडी कर रहे हो तो ये ये जो टाइम है वो आपको बहुत ज़्यादा फेवर करेगा।
यहाँ पर ऐसे काम के रिलेटेड या फिर ऐसे एजुकेशन के रिलेटेड आपको अचीवमेंट मिलेगा, सक्सेस मिलेगा। आपके नेचुरल प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल में आप लोग बहुत ज़्यादा डोमिनेट होने की कोशिश करेंगे, तो यहाँ पे उसके वजह से आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि मार्स का सेवेंथ एस्पेक्ट आपके इलेवेंथ हाउस पर है, मार्स का एट्थ एस्पेक्ट आपके ट्वेल्थ हाउस पर है। तो यहाँ पे आपको अपने करियर के वजह से या फिर अपने एजुकेशन के वजह से किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे ट्रैवलिंग करना पड़ सकता है। और न तो यहाँ पे क्या होगा कि आप लोग अपने काम में या फिर अपने एजुकेशन के वजह से आपको किसी फॉरेन क्लाइंट्स के साथ या फिर फॉरेन कोई टीचर, कोई गुरु के साथ आप लोगों को इंटरेक्शन करना पड़ सकता है इस वक्त। ओके, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर होंगे। अगर आप लोग लाइक देखिए यहाँ पर ना क्या हो सकता है कि आपकी नींद में कोई डिस्टर्बेंस आ सकता है, क्योंकि मार्स का एट्थ एस्पेक्ट नेचुरली थोड़ा हार्श होता है। वो अगर आपके ट्वेल्थ हाउस पर है तो ट्वेल्थ हाउस आपके सबकॉन्शियस माइंड एंड आपकी नींद को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर कोई एंजाइटी के वजह से आपकी नींद में इस वक्त डिस्टर्बेंस आ सकता है। तो मैं आपको कहूँगी कि आपके दिमाग को थोड़ा शांत रखिए और जो चीज़ें आपको करना है सिर्फ उन्हीं चीज़ों के ऊपर फोकस रखिए, फिर आपको बहुत अच्छा सक्सेस मिलेगा। ओके, तो आई होप कि आपको ये Video अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you.